मैं फिर से लेके आई हूँ एक जनरल लव रिडिंग्स के लिए हम आप दोनों की एनर्जी को चेक करेंगे ये जनरल लिडिंग है तो हर बात हर किसी के साथ को रेजोनेट की नहीं करेगा अगर आप सांसाइन किसी भी साइंस अगर आप एरीज हो यानि मेश राशी हो तो यह रिडिंग आपके लिए होगी और आप लोगों से हमेशी तरह रेक्वेस्ट रहेगा अगर आपको रिडिंग अच्छी लगे चाहिए को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाइक शेयर में क और वाशी आप जिन के साथ रिष्टे में हो आपकी पॉसल की करन फिलिंग क्या है ते बंदा कही न कहीं ये उमीद लगा के रखा हुआ है उनके तरफ एक माफी आएगी यह भी माफी मांग सकते है कभी-कभी ये सोच रहे है लेते हैं कि माफी मांग लेना चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जो अपने जगा यह बंदा या बंदी स्थीर है इनको लग रहा है कि माफी आपी को मांगना पड़ेगा क्योंकि ऐसा हो सकता है कि यह आपकी बच्चों की माता या पिता है या फिर यह बनने जा रहा है या बन चुके है या फिर ऐसा सोचते है कि यह जो है अपने जगा सही है आपको माफी मांगनी चाहिए आपको रिष्टे को आगे बराने के लिए कोशिश करना चाहिए क्योंकि यह अपने जगा सही है और यह sacrifice करने के लिए भी राजी है उन्होंने बहुत sacrifice किया बहुत कुछ किया तेकिन अभी आपकी बारी है ऐसा यह सोच रहे हैं और एक बात energy wise बर्सा होते रहते हैं हो सकते हैं यह आपकी energy हो एरीज अभी हम देखेंगे आप क्या चाहते हो आपके मैं आपके लिए क्या कहूं आप दुखी रहोगे बहातर गंदे में थुड़ा परिशान रहोगे किसी unknown fair से आपको आपको किसी अन्न चीजों से फियर रहेगा डर रहेगा कि ऐसा हो सकता है और आपको कोई गुड़नी उसका इंतजार रहेगा आप पूरी तरीके से नए तरीके से सुदू करना चाहते हो रिस्ते को एक नए लेवल पे जाके रिस्क लेना अपने लिए सही सोचना लेकिन कहीं न कहीं आप थोड़ा दुखी भी रहोगे आपको यह लगेगा कि यह जो चल रहा है यह सही नहीं है मुझे लगता है आप भी उनकी तरफ से गुड़नी हो जाने का इंतजार कर रहे हो कि वो आपको मनाए यह आपके पास आए और आप इसी तरीके से चीजों को सही करना चाते हो कहीं न कहीं किसी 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 के लिए ऐसे भी हो सकता है कि आप लोग किसी फैसले का इंतजार कर रहे हो पैसे से रिलेटेट कोई गुड़नी होज होगा कुछ फैसला आएगा इसी वजा से आप दुखी परेशान हो रहे हो हो सकते हो आपको लगेगा कि जब यह चीजे मुझे पता चल जाएगा तब मैं खुश हो जाओंगा या खुश हो जाओंगी आप अपनी तरीके से कुछ को खुश रखना चाहते हो चाहोगे इन भागतर घंटे में लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप पूरी तरीके से खुश भी रहोगे आप भी दुखी रहोगे आपको भी कुछ डिशिशन लेने का इंतजार रहेगा आपको भी कुछ अन्नोन फेर्स रहेंगे तो यह आपकी तरफ से भी एक परेशानी जैसा स्थीती रहेगा मुझे लगता है यह भी इंतजार कर रहा है आप मतलब आप उनसे माफी मांगो और आप इंतजार कर रहे है कि यह आपके पास है ऐसी एनर्जी वाइस बरसा हो सकत है यह आपका आप उनसे माफी की इंतजार कर सकते ओर यह आने का इंतजार कर सकते हैं है यह चाहते क्या हैं मैंकि और यह बहुत सारा कौमेनिकशन चाहते करना चाहते हैं अपने अंदर हिम्मत रखने की कोशिश कर रहे हैं आप जिनके साथ विष्टे में हो एरीस कोई लियों हो सकता है वर्लोस पाइस टॉरस किसी भी राशी के हो सकते हैं राशी मतलब नहीं एनर्जी के बात है कोई एक्यूरियस हो सकता है तो यह बंदा आपसे बात करने के लिए हिम्मा जुड़ा रहा है मुझे लगता है यहीं माफी मंगना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है गलती उनसे हुआ है कितना भी वह अपने आपको इस तरीके से रखके कि उनको कोई फर्क नहीं लिए बात करने के लिए और कुछ इसके लिए जो बात करने एं उसमें अपना हिम्मत भी जुटा रहा है यह अगर आगे आके आपसे बात करेंगे क्या ऑप उनको माप कर दोगी बोलने के लिए हिम्मद उटा रहा है बंदा क्योंकि ये बहुत सारा कॉम्मिनकेशन चाहते हैं कितना भी अपने आपको समाल के रखे आपको दिखाए ये वो लेकिन अंदर से ये चाहते हैं कि सब कुछ सही हो जाए देख लेते हैं इनका एक्षन क्या रहेगा जब एक्षन लेने की बारी आई है मुझे लगता है ये कंफ्यूज है क्योंकि उनको लगता है कि क्या आप उनको माप करोगे ये पहले से ही अपने अंदर हिम्मद उटा रहा है पहले से ही अपने आपको मतलब तयार कर रहा है तो ये अपने आपको बैलेंस करेंगे इन बहात्र गंटे में यह अपनी गुस्से को गंट्रोल करेंगे अपने आप को बैलेंस करेंगे और यह दो-दो चीजों के साथ बंदा जगलिंग कर रहा है confusion के साथ और strength के साथ कभी-कभी उनको लगता है नहीं मापनी मांग लेनी चाहिए जाके बात कर लेना चाहिए कभी-कभी उनको लगेगा नहीं अगर मैं बात करूं तो बात नहीं बना तो इसलिए ये अपने अपनी तरीके से चीजों को control करने की परिषच कर रहा है लाइफ को बैलेच करने की कोशिश करेगा इन बहात थी घंड़े इसे पर अपप से प सबासे को कोशिश करें नहीं कभी अब देखें कि यंआ चाहते है उनिवर्स भी आपसे यही कह रहा है वैलेंस करना चाहिए आपको भी अपने आपको बैलेंस करना चाहिए चीजों को लेड़ गो कीजिए मून के काट दो दो बारा आए इसका मतलब यह है कि जरूरी है कि आप बहुत ज्यादा दुखी हो परिशान हो आप किसी अन्होनी को ल चाहिए परेब कर रहा है तो आपको इन चीजों को छोड़ना पड़ेगा अपनी लाइव को बैलेंस करनी पड़ेगी आप किसी लिबरा के साथ भी डिल कर सकते हो और लेड़ को करने की एक जो है सब्सक्राइब करना है नहीं नहीं है आपको लेट गो करनी चाहिए आपको लेटको के कीने आने सब्सक्राइब करोंगे तब तक आप पुरानी चीजहों में हो और जब पुराणी चीजों में आठके रहो कि तब तक आपको दुख होगा इसलिए आपको लेडगो करनी परेगी आपको भी अपनी लाइपको बैलेंस करना परेगा ताकि हमेशा आपको परेशाली ना हो सही तरीके से सोचे बिंदास तरीके से सोचे जो होगया उसां हो को गे बातों को तब तक परिशानी आती को होगी तो थैंक यू फो वाचिंग एन फिन मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वास्त रहिए मस्त रहिए और वीडियो देखते रही हूं